Hello everyone, welcome to WsCube Tech, myself Deepraj और हम लोग पढ़ रहे हैं C Programming. फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे पंचुएटर्स के रिगार्डिंग। प्रीवियस वीडियो अगर आपने देखे तो हमने बात की थी कि सी में जो सबसे छोटी चीज होती है उसे हम लोग कहते हैं करेक्टर सेट। ओके, अब करेक्टर को जब आपस में मिलाया जाता है तो एक वर्ड बनता है जिसको हम लोग कहते हैं टोकन। तो टोकन हमारे पास में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टोकन थे, कीवर्ड टोकन थे, आइडेंटिफाई टोकन थे। आज हम लोग बात करेंगे कि कुछ ऐसे टोकन, ठीक है, जो कि कुछ स्पेशल ढंग से काम करते हैं, इनको हम लोग कहते हैं पंचुएटर। क्या कहते हैं दोस्तों? पंचुएटर। इसको हम लोग पंचुएशन करेक्टर भी कह सकते हैं। अब देखते हैं ये पंचुएशन करेक्टर का क्या रोल रहता है सी में, ठीक है। तो किसे कहते हैं आखिर पंचुएटर या पंचुएशन करेक्टर, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं पंचुएटर की, पंचुएटर या पंचुएशन करेक्टर जैसा भी आपको लगता है, ठीक है, कोई इशू का बड़ा इशू नहीं है। तो those token, those token which is a symbol, या which are is a symbol, which are symbol, ठीक है, इसको हम ऐसे लिख देते हैं, those, uh, uh, token which is in form of symbol, वो जो कि सिंबल की फॉर्म में होते हैं ना, उन्हीं को हम लोग कहते हैं। तो those token which is in symbolic form like plus, minus, semicolon, curly braces, okay, हाँ, राउंड ब्रैकेट, ये जितने भी हम लोग सिंबल देखते हैं जो सिंबल की फॉर्म में होते हैं टोकन, इनको हम लोग कहते हैं पंचुएटर या पंचुएशन करेक्टर। अब फ्रेंड इनके जो एक, जो कोई भी आप देख लीजिए, इसमें से कोई भी एक पंचुएटर देख लीजिए, हर पंचुएटर की एक स्पेसिफिक मीनिंग होती है जिसको कंपाइलर अच्छे से जानता है। मतलब ये जो ब्रैकेट्स है, राउंड ब्रैकेट जिसको हम लोग कहते हैं पैरेंथेसिस, ये सिर्फ और सिर्फ फंक्शन के साथ भी काम में लेते हैं या इफ या फोर के साथ काम लेंगे, ठीक है। तो ये फिक्स है कि ये किसके साथ काम आएंगे, किसके साथ काम नहीं आएंगे। और ये जो कर्ली ब्रैकेट्स है इसको हम लोग कहते हैं स्कोप, ठीक है। तो ये जनरली जब हम लोग फंक्शन बनाते हैं, आपने देखे भी होंगे जो फंक्शन बनाते हैं, तो ये उनके पर्टिकुलर स्कोप बताने के लिए काम में आते हैं। तो इनकी मीनिंग ऑलरेडी फिक्स्ड है और हमारा कंपाइलर इनके बारे में अच्छे से जानता है। और हम लोग ये भी कह सकते हैं कि इनकी जो मीनिंग होती है ना, ये मीनिंग उनकी फाइनल है, आप इस मीनिंग को चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल कैसे, मान लीजिए मैं एक छोटा सा प्रोग्राम बनाता हूँ, आप देखिएगा कि मैं यहाँ पर क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो इस फ्रेंड मैंने एक प्रोग्राम बनाया जिसमें मैंने लिखा इंट मेन, ओके, नाउ ये मेरा बन गया छोटा सा प्रोग्राम जिसमें मैंने लिखा लिख दिया रिटर्न, रिटर्न जीरो। तो ये सबसे छोटा प्रोग्राम है, एक, एक, एक जस्ट मेन ही है जिसमें कुछ लिखा नहीं हमने। तो आप देखेंगे कि ये जो टोकन है, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं कीवर्ड, ये हमारा कीवर्ड है और रिटर्न भी एक कीवर्ड है, ठीक है। ये है आइडेंटिफायर, क्या है दोस्तों, आइडेंटिफायर है। अब ये जो बच गया जीरो, जिसको हम लोग कहते हैं वैल्यू या लिटरल, ये हम लोग अभी पढ़ने वाले हैं अच्छे से, ठीक है ना। इसके अलावा जो क्या बच गया, इसके अलावा ये पैरेंथेसिस बच गए, ठीक है, और ये वाले बच गए स्कोप और ये सेमीकोलन बच गया, तो ये सब क्या कहलाते हैं, ये सब कहलाते हैं पंचुएटर। तो ये दोनों पंचुएटर है, तो ये भी पंचुएटर है, ये भी पंचुएटर, ये भी पंचुएटर। तो इनकी पोजीशन फिक्स है, आपको पता चल गया होगा कि किसको हम लोग क्या कहते हैं। तो ये जो पंचुएटर है, अब अगर मैं आपकी बात करूं कि पंचुएटर इनका सबकी एक पर्टिकुलर मीनिंग होती है और कंपाइलर उस मीनिंग को अच्छे से जानता है। इसका मतलब आप उनको अपने मन से यूज नहीं कर सकते, लाइक ऐसे इंट मेन, और आपको लगता है कि मैं यहाँ स्क्वायर ब्रैकेट लगा दूं तो चल जाएगा, ये एरर दे देगा। आप कहते हैं मैं तो यहाँ पर राउंड ब्रैकेट काम में लेना चाहता हूँ तो भी एरर दे देगा। आप समझ गए ना कि राउंड ब्रैकेट हम लोग फंक्शन का इसको बनाने के काम में नहीं ले सकते। तो इसको बनाने के लिए कर्ली ब्रेसेस काम में लेते हैं, ठीक है। और फंक्शन को डिनोट करना तो हम लोग पैरेंथेसिस काम में लेते हैं। स्क्वायर जो ब्रैकेट है वो एरे के लिए हम लोग जनरली काम में लेते हैं। तो यहाँ पर जितने भी पंक्चुएशन करेक्टर है सबकी कोई ना कोई मीनिंग होगी, ठीक है। तो ये तो दोस्तों हमारे पंक्चुएशन करेक्टर हो गए। अगर आप टर्बो में वर्क करते हैं तो आपने देखा होगा कि जनरली ये लोग, ये जो पंक्चुएशन करेक्टर है ये आपको येलो कलर में दिखाई देते हैं, ओके। तो यहाँ तक तो ये हो गया पंक्चुएशन करेक्टर। जैसे जैसे हम लोग सी के टॉपिक पढ़ते जाएंगे तो हमारे पास में डिफरेंट डिफरेंट पंक्चुएटर आते जाएंगे। जैसे कि हम लोग पढ़ने वाले हैं ऑपरेटर, तो हम लोग वहाँ पर प्लस की, माइनस की, मल्टीप्लाई की बात करेंगे। अभी जस्ट मैंने आपको एक आइडिया बता दिया कि क्या होते हैं पंक्चुएटर्स। तो आप ये भी कह सकते हो कि जितने भी ऑपरेटर है, जितने भी सिंबल्स है, वो भी सब क्या होंगे, एक तरह के पंक्चुएटर होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारे पास पंक्चुएटर। अब हम लोग एक छोटा सा टॉपिक और है, उसकी भी हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारे पास जो नेक्स्ट टोकन आने वाला है उसको हम लोग कहेंगे व्हाइट स्पेसेस, ओके दोस्तों। तो सबसे पहला तो होता है कीवर्ड, जो कि हमने अच्छे से कर लिया है। फिर होता है आइडेंटिफायर, वो भी हम लोग कर चुके हैं। फिर आता है पंक्चुएटर और व्हाइट स्पेसेस। तो अब हम लोग इस टॉपिक में बात करेंगे कि ये व्हाइट स्पेसेस क्या है और उसकी क्या इंपॉर्टेंस रहती है सी के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो पहले मैं आपको एक छोटा सा प्रोग्राम बना के दिखाता हूँ जो कि हम लोग काफी दिनों से बना रहे हैं। बहुत ईजी प्रोग्राम है। जैसे कि मैंने लिखा दोस्तों इंट इंट मेन, ये हमारा मेन फंक्शन है, ठीक है। और यहाँ मैंने लिख दिया रिटर्न रिटर्न जीरो, ओके। और यहाँ पर मैं एक और फंक्शन बनाता हूँ जिसको कहता हूँ वॉइड हेलो, ठीक है। तो यहाँ हमारे यहाँ इतना काम हो चुका है, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि कुछ कीवर्ड्स हैं, कुछ आइडेंटिफायर्स हैं, ठीक है। तो आप देखिएगा वॉइड और हेलो के बीच में एक स्पेस है, ठीक है। तो ये जो स्पेस है और यहाँ से आपने एक एंटर मारा होगा तभी आप नीचे आए होंगे ना, तो यहाँ पर एक एंटर है जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है। फिर हमने यहाँ पर भी एक स्पेस दी है। तो यहाँ पर आप जो ये देते हैं स्पेसेस जो एंटर देते हैं, आपने यहाँ पर भी दी होगी एंटर, यहाँ आपने एक एंटर दिया होगा, यहाँ आपने स्पेस दी है, ठीक है, यहाँ आपने स्पेस दी है, यहाँ आपने एंटर दिया है, फिर आपने यहाँ पर लिखा है। तो ये जो दोस्तों जो स्पेस होती है, जो एंटर होता है और ये जो टैब है, ये सब क्या कहलाते हैं, व्हाइट स्पेसेस। क्या कहलाएंगे दोस्तों, व्हाइट स्पेसेस।
ठीक है, मैं आपको एक लाइन लिख के दिखाता हूँ, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, मैं एक छोटा सा प्रोग्राम बनाता हूँ जिसमें मैं दो बार हेलो को यूज़ करता हूँ। ठीक है, जैसे कि मैंने लिखा इंट इंट मेन, यहाँ हम लिखते हैं प्रिंटफ प्रिंटफ हेलो, और यहाँ पर मैंने लिख दिया प्रिंटफ प्रिंटफ हाई। तो ये छोटा सा प्रोग्राम बन गया। ठीक है, अब देखते हैं कि ये प्रोग्राम कैसे रन होता है। तो शुरुआत कहाँ से होगी, मेन से होगी। सबसे पहले हेलो प्रिंट होगा, देन उसके आगे की तरफ हाई प्रिंट हो जाएगा। ठीक है, ये छोटा सा प्रोग्राम था जिसमें हेलो हाई प्रिंट कर रहे हैं। तो दोस्तों आपने ऐसा ही लिखा है। अगर मैं इस प्रोग्राम को, यहाँ पर आपके पास में एक एंटर है जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, यहाँ एंटर है, यहाँ पर भी आपने एंटर दिया होगा, यहाँ पर भी एंटर दिया होगा, यहाँ पर भी एंटर दिया होगा। तो ये सभी क्या है, ये सभी के सभी हमारे पास जो एंटर है ये सब वाइट स्पेसेस है। ठीक है, अगर इस प्रोग्राम को मैं ऐसे लिखता हूँ, लाइक मैंने लिखा इंट मेन, ठीक है, और फिर मैंने यहाँ लिख दिया प्रिंट एफ, ठीक है, हेलो, ठीक है, फिर मैंने यहाँ लिख दिया प्रिंट एफ, एक ही लाइन में लिख रहा हूँ ना, बोर्ड पर जगह नहीं तो हम लोग, चलो मैं इसको मिटाई देता हूँ। हम्म, चलिए अब मैं यहाँ लिखता हूँ प्रिंट एफ हाई, और ये हमारा खत्म। तो ये पूरा जो फंक्शन है हम लोग एक लाइन में भी लिख सकते हैं। अब आप खुद सोचिएगा कि इस तरह के प्रोग्राम अगर आप बनाएंगे, या जो आपने पहले वाला एग्जांपल दिया था इस तरह से बनाएंगे, तो कौन सा प्रोग्राम होगा जो कि पढ़ने में आसान होगा और समझ में आएगा। तो आपको पता चल गया है कि ये प्रोग्राम बिल्कुल सही है, दोनों प्रोग्राम एक जैसा ही है, इनका कोई दिक्कत नहीं है। बस ये है कि यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा एंटर नहीं दिए, ठीक है, तो हमने एंटर नहीं दिए। तो इस तरह का अगर प्रोग्राम हम लोग लिखेंगे तो इसकी जो रीडेबिलिटी है, ठीक है, इसमें जो पढ़ना है तो काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो हम लोग ये तरीका प्रीफर नहीं करते। तो हम लोग चाहते हैं कि दो लाइनों के बीच थोड़ा सा स्पेस आ जाए ताकि पढ़ने में आसानी हो, समझने में आसानी हो। ठीक है, तो आप क्या करते हो इस प्रोग्राम के अंदर, या तो आप डालेंगे स्पेसेस, या आप एंटर डालेंगे, या टैब। तो ये जो तीन चीज आप लोग डालते हो प्रोग्राम में, जिसके एक्स्ट्रा डालने पर या नहीं डालने पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इन्हीं को हम लोग कहते हैं व्हाइट स्पेसेस। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि व्हाइट स्पेसेस क्या होती है, तो व्हाइट स्पेसेस होती है एंटर, टैब और स्पेस, स्पेस बार। ओके, तो ये हमारे पास व्हाइट स्पेसेस है। इससे क्या होता है, प्रोग्राम को क्लियरली हम लोग लिख पाते हैं इनकी हेल्प से। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ इंट मेन, ठीक है, यहाँ पर हमने लिखा ये, फिर हमने यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस बना दिया, फिर मैंने यहाँ पर एक टैब दे दी और फिर यहाँ पर लिखा मैंने प्रिंट एफ। इससे क्या होगा, प्रोग्राम को समझने में आसानी होती है दोस्तों। आप चाहे तो दो लाइन और दे दीजिए, यहाँ पर एक एंटर दे दीजिए, ठीक है, यहाँ पर एक एंटर दे दीजिए, फिर आप दोबारा लिखिएगा यहाँ पर, यहाँ आपने दो एंटर दे दिए, प्रिंट एफ हाई, फिर आपने नीचे लिख दिया रिटर्न ज़ीरो। तो दोस्तों ये जो आपने एक्स्ट्रा स्पेस दिए, इन दोनों लाइनों के बीच आपने स्पेस दिए, यहाँ आपने स्पेस दे दिए और आपने यहाँ से भी स्पेस दिए इतनी, ओके। तो ये जो एडिशनल स्पेस दे रहे हैं उससे क्या प्रोग्राम को एक ऐसी फॉर्म में लिख सकते हैं जिसको पढ़ना आसान हो। तो यहाँ पर जो हम लोग स्पेसेस दे रहे हैं, यहाँ पर हम जो टैब दे रहे हैं, जो एंटर दे रहे हैं ताकि प्रोग्राम की रीडेबिलिटी बनी रहे, प्रोग्राम को समझना आसान हो जाए, तो इन्हीं को हम लोग कहते हैं वाइट स्पेसेस। अब ये जितनी भी वाइट स्पेसेस है ये सब के सब कंपाइलर इग्नोर करता है। मतलब ये जो वाइट स्पेसेस है ये सिर्फ पढ़ने के लिए, वो हमारी सहूलियत के लिए, कंप्यूटर की नज़र में या फिर कंपाइलर की नज़र में इन वाइट स्पेसेस का कोई यूज़ नहीं है। कंपाइलर जो होगा इन वाइट स्पेसेस को इग्नोर करता है। कहने का मतलब ये है कि अगर मैंने ऐसा लिखा दोस्तों इंट, फिर बहुत ज़्यादा जगह दे दी मैंने, ठीक है, फिर लिखा मेन, फिर यहाँ पर जगह दे दी। अगर मैं ऐसा भी लिखूं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि अल्टीमेटली जब कंपाइलर इसको पढ़ता है तो ये जो आपको वाइट स्पेस दिख रही है, मैं इसका थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ। यहाँ पर जो वाइट स्पेस आपको दिख रही है, ये वाली और ये वाली जो स्पेस है, यहाँ पर जो आपको स्पेस दी एक्स्ट्रा और यहाँ पर जो एंटर दिए हुए हैं, ये सब के सब कंपाइलर इग्नोर करता है। वाइट स्पेसेस को कंपाइलर इग्नोर करता है, कंपाइलर के काम की नहीं है ये चीज़, ठीक है। तो आप यहाँ पर कितने भी स्पेस दे दीजिए, कितने भी एंटर दे दीजिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है दोस्तों। तो ये जो वाइट स्पेस होती है, एंटर स्पेस और हमारे पास टैब, ये सिर्फ प्रोग्राम को रीडेबिलिटी बनाती है, हमारे लिए ये सहूलियत देती है। कंपाइलर की नज़र में कुछ भी नहीं है, कंपाइलर वैसे भी इसको इग्नोर करता है। तो मैं यहाँ कह सकता हूँ कि वाइट स्पेसेस जो है इसको कंपाइलर इग्नोर करता है, क्लियर। तो हम लोग यहाँ लिखेंगे, ये तो होगी वाइट स्पेसेस, है ना, और ये जो है इग्नोर्ड बाय कंपाइलर, कंपाइलर इनको इग्नोर करता है। तो आपने अगर चार पाँच ज़्यादा स्पेस दे दी है, ज़्यादा एंटर दे दी है, तो इससे प्रोग्राम में कोई इफेक्ट नहीं आता, उनकी रनिंग में कोई इफेक्ट नहीं आता, कंपाइलर वैसे भी इसको इग्नोर कर देता है। तो ये जो छोटा सा टॉपिक था ये हमें ये बताता है कि प्रोग्राम को अच्छा कैसे लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ तक तो बिल्कुल ओके है, सब कुछ सही है ना। अब हम लोग बात करेंगे कि जो सबसे इंपॉर्टेंट लेटर हमारे पास बच गया, ठीक है, जो सबसे इंपॉर्टेंट टोकन है हमारे लिए दोस्तों, तो उसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कि लिटरल क्या होता है, उसको कैसे यूज में लेना है। इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ दोबारा मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।